अगर आप कुछ और बनना चाहते हैं अगर आपके साथ है आपके तारे आज भी जोतिश गुरू को लेगाँ बहुत-बहुत सवागत है जोतिश गुरू आपका जी नमश्कार तो आज है नवरात्र का पांचमा दिन मा सकंद माता की आराधना का दिन जानेंगे उनकी महिमा, उनके रूप, उनके वैभव के बारे में लेकिन उससे पहले एक नज़र डालनेते हैं आज के पंचांग आज 3 अक्टूबर 2019 से और प्रिस्कुतिवार का दिन श्री विक्रमी समवत 2076 है और शक समवत 1941 है अश्वन मास चल रहा है और शुक्र पक्षी पंचमी तिती है सुभे 10 बचकर 12 मिनट तक और उसके बाद 6 तिती है अनुराधा नक्षट्र है दूपहर 12 बचकर 10 मिनट तक और उसके बाद जेश्ता नक्षट्र है चंद्र माँ चल रहे हैं पृष्चिक राशी में आज गंडमोल है दूपहर 12 बचकर 10 मिनट से और शुक्र तुला राशी में प्रुवेश कर रहे हैं देर रात पांच बज़ कर चौदा प्राइटा तो नवरात्र का पांचवे दिन है मा सकंद माता की पूजा आराधना का दिन है तुमा के सुरूप के बारे में जानते हैं जो तुश्कुदे से मा दुर्गा का पांचवे सुरूप है सकंद माता नवरात्रे के पांचवे दिन सकंद माता की पूजा आर्शना की जाते हैं कहते हैं कि इनकी कृपा से मूड भी ग्यानी हो जाते हैं सकंद कुमार कार्टिके की माता होने के कारण इन्हें सकंद माता के थे भगवान सकंद बाल रूप में इनकी गोद में विराजमान इस देवी की चार भुजा हैं ये दाई तरफ की उपर वाली भुजा से सकंद को गोद में पकड़े हुआ है नीचे वाली भुजा में कमल का पुष्प है बाई तरफ उपर वाली भुजा में वरद मुद्रा है और मन को एकागर रखकर और पुवित रखकर इस देवी के अरादना करने वाले साधक याबर्थ को जीवन रूपी इस हव सागर को पार करने में कोई कटनाई लेखे तुमासकंद माता आज के दिन आप सब पर अपनी कृपा बनाए रखें इसी सोच के साथ मेश और विशप सबसे पहले आपकी बारे में आपका राजवपल आपके सामने रखते हैं और फिर आपको बताते हैं कि आप आज क्या करें क्या ना करें नेश्राशी वाले ही समझ ले कि जिंदगी की रुकावटों की वज़े से आपको कामकाज की स्थिती भी कमजोर लगनी शुरू हो गई पर बहुत हद तक आपके मन की बनाई हुई दूविदाय है ये जिसकी वज़े से आप निजी जीवन की चंताओं को भी पूरी तरह से संभाल नहीं पा रहे हैं क्या करना चेस समझ लेगी यतास्तिती बनाय रखने से बहुत सारी चीज़े संभलेंगी और किसी भी तरह का बदलाव करने से नुपसान होता चला जाएगा जिसकी वज़े से आपकी रुकाव्टें बढ़ेंगी तो एक चीज़ से दूसरी चीज़ जोड़ी होई पहले से ही सतर ट्रह कर चलने से अपने हालात को संभालने में मदद मिल सकती जिन्दगी की चुनौतियां हम सब के लिए बनी हैं लेकिन ऐसे में घर परिवार से जुड़े सुख को किसी भी विज़े से कम न करते चले जाएगा लोगों के प्रती इतना अलाउश्कनात्मक न हो जाएगा कि आप सिर्फ लोगों की गलतियां ही निकालते चले जाएगा व्रिश्वराशी वालों की कोशिश है कम हो जाएगी तो कामकाज को संभालना और भी मुश्किल होता चले जाएगा फिर आपको इस बात का अभास होगा कि लोग भी आपका गलत फायदा उठाना चाहरे है अपने विवहार को थोड़ा सा और ज्यादा विवहार एक बनाने से आप अपनी मुश्किलों को समझ भी पाएंगे और संभाल भी पाएंगे ऐसे में काम के प्रती अपनी तवज्जों को तो बढ़ाना ही पड़ेगा क्या करना चाहिए समोमें पैसे से जुड़े फैसले अपनी शम्ताओं के अनुरूप लेने होगे और अपनी उमीदों को भी अपनी शम्ताओं से ही डालना होगा जिन्दगी का एक बहुत बड़ा लक्षे होता है कि इन्सान फुश रहूँ और खुशी बनाये रखने के लिए अपनी बढ़ती हुई च्छाओं को तो थामना ही पड़ेगा क्या न करें समोमें अपने प्रियर जोनों से कोई ऐसा तकरार ना बढ़ाएं जिसमें आपकी गल्तियां भी उजागर होती चली जाएं इसी से कोई चूपती हुई बात कहकर आप अपनी मुश्किलों को कहीं बढ़ाते ना चले जाएं कोई चूपती हुई है तीकी बात ना करें ताकि मुश्किले ना पढ़ें आपकी सवाल लेते हैं सवाल है 31989 साथ बच कर पर तालीस मिनट मोगा में इनका जन हुआ है और साथ मेरों ने डीटेस दिये हैं एक लड़के के 381977 एक बच कर पर तीस मिनट एम परिदाबार में जनको है तो कब तक उस्था सले लेते हैं कि आपके प्रेडिक्शन पर इने बहुत भरोसा है 100% accurate होते हैं आपके प्रेडिक्शन बहुत बहुत शुक्रिया रमापका 2014 में इनका दिवाउस हो गया था और फिर पिछले साल इनकी एक लड़के से मलाकात हुई शादी के लिए बाद भी चली जाना ये चाहती है कि क्या ये दूसरी शादी मुम्किन है और कब तक इसका समय आपकी कुंडली है जी मेन लगन की और मकराशी की कि आपकी महादशा चल रहे है जी प्रिस्पती की और अंतरदशा चल रहे है शनी की नमबर 2020 तक कब तक दूसरी शादी होगी बात चली थी लेकिन वो बात आगे बढ़ने ही पाई कोई नहीं रुकावट आगी आपने कहा कि आप अभी भी उससे बात करते हैं कभी-कभी देखिये नमबर दिसंबर 2020 में आपको ये कोशिश कर लेनी चाहिए अभी भी एक साल के बाद है वो समय ताकि और ज़्यादा देरी से बचा जा सके और वो समय अच्छा भला है जब आपकी दूसरी शादी हो सकते आगे बढ़ते हैं मिथुन और करकराशिव आपके लिए आज की तैयरी लेकर आते हैं जो तिश्गुरू के जरीए और आपको बताते हैं कि जो नवरादर का पांचवा दिन है माता इसकंद माता का दिन है उनकी पूजा आरादना का दिन है इस दिन आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है मिथुन राशी वालों के लिए काम काज से जुड़ी कई तरह की मुश्किल है जिसकी वज़ा से आपको लाब नहीं नजर आ रहा है और अगर लाब बन भी रहा है तो वो भी किसी ना किसी समस्या को सुलजाले के लिए खर्च होता चला जा रहा है क्या करना चीज समस्या काम और कारोबार में और अपने साथ ही सहयोगों को संबालने में आपका योगदान बना रहना चाहिए काम काज से जुड़ी बंती बिगटी स्तिति का असर आपके घर परिवार के रिष्टों पर भी पढ़ सकता है इसलिए भी बिनमर्ता बनाय रखने से लाव हो सकता है अपने मन को उचाट करने से मुश्किले ही हाथ लगती है क्या न करें इस समय में किसी एक चीज में इतना ज्यादा पैसा न लगाएं कि आपको नुकसान होना शुरू हो जाएं और किसी एक रिष्टे को इतना ज्यादा बढ़ाने की कोशिश न करें कि कोई दूसरा रिष्टा कमजोर पढ़ता चला जाए इसलिए तालमेल बनाय रखें ताकि कोई कमी ना रहे करक राशी वाले रिष्टों के प्रती समध्बित हैं और आपकी उमीदें तूटती चली जा रही लोगों से समर्थन भी नहीं मिल पा रहा और आपका अपना वरोसा भी ऐसा है जो बिखरता चला जाए क्या करना चाहिए समध्बित आप सी तालमेल बनाय रखने से हालात आपकी मदद जुरूर करेंगे इसलिए थोड़ा सा अपने मन को भी समझाना पड़ेगा ताकि रिष्टों के प्रतिय आपका ध्यान बना रहे और सबसे बड़ी जुरूरत ये पड़ेगी कि अपनी मानसिक्ता को थाम लिया जाए ताकि आप किसी भी तरह के अविश्वास से बच सके क्या न करें समय कामकाच को बढ़ावा देना है तो मिहनत के इलावा कोई और विकल्प नहीं है अच्छी बात यह है कि आपके अंदर हर तरह की काबलियत है जिसे आप इस्तिमाल कर सकते है आपके अंदर हर तरह की काबलियत है इसका पूरा इस्तिमाल कीजिए पर किसी भी चीज को बहस का मुद्दा ना बनना नहीं कन्या राशीवालों को किसी जमीन जायदाद से जुड़े मसलों में जूजना पड़ सकता है और अगर कोई कानूनी पेजीत गया है तो उने भी संभालने की कोशिश करनी पर सिप्ते है बहतर ये होगा कि बादचीत के माध्यम से ही उन समस्याओं का समाधान डून लिया जाए क्या करना चीज समोगा लोगों से बात करें और किसी नितीजे पर पहुँचने की कोशिश करें हो सकता है ऐसे में आपको लोगों से अच्छी सलहा मिल जाए और अपनी आर्थिक स्थिती को संभालने में भी मदद मिल जाए किसी भी जगड़े को बढ़ाने से बेथर ये होगा कि शान्ती से उस मसले को संभाल लिया जाए क्या न करें समय में कोई नया खेल केलने की कोशिश न करें क्योंकि बहुत सारी चुपी होई चुनाती हैं जो आपको मुश्किलों में डाल सकती है इसलिए कुछ भी ऐसा न करें जो आपकी अपनी गल्ती की वज़ा से आपके नुक्सान को बढ़ाता चलाए इसा कुछ भी मत कीजिए जो आपकी गल्तियों को बढ़ाया और आपके नुक्सान को बढ़ाया इस बात कर ख्याल रखेगा सवाल लेते हैं सवाल है खुश्बु कुमारी का तीन जनवरी 1985 बारभी घा शेखपुरा बिहार में इनका जन्म हुआ है आट बच कर तीन मिनट पर रात में शादी को चार साल हो गया है संतान सुक कब तक जीवन में है यह जारना चाहती है अचा इनके डीटेल्स है यह अभी जो हमने बताई इनके हस्बेन के डीटेल्स ते ते तो इनके डीटेल्स लेते हैं 12 फरवरी 1990 धनबाद बच टाइम चे बचकर 12 मिनट शाम का संतान सुक मही जुन 2021 का समय अच्छा है जब यह खुशी आपकी जिन्दगी में आ सकती है तो डॉक्टर की सला ले ले और अगर कोई इलाज कराने की ज़रोत है या कोई मेडिकल इशूज है तो उस बारे में भी ध्यान दे ले ले आगे तुला राशी वालों के अंदर हर तरह की कोशिश करके देखें और आप देखेंगे कि अविश्वास के बादल धीरे धीरे चड़ते चले जाएगा क्या करना चीज समय में काम के प्रती लगन पैदा करने की जुरूत है ताके उसी अनुपात में आपकी मेहनत भी उबर कर आए और यह ऐसा शेत्र है जिसे संभालना आसान पर अपनी आर्थिक स्थिक को संभालने में आप असमर्थ होते चले जा रहे हैं क्या न करें समय में लोगों की बात सुन लेना अच्छी बात पर लोगों की बातों में आते चले जाना ठीक नहीं यह समय ही कुछ ऐसा है जो लोग अपने हिट की बात करें जिसकी वज अपने हालात को किसी कमी की नजर से देखने के बजाए अच्छाई के रूप में देखना होगा, तब आपको इस बात का आपास होगा, कि आप बहुत सारा रास्ता तै करके आए हैं, जो आपकी खुश्यों को बनाए रख सके। क्या करना चीज समय में, अपनी सूजबूश को इस्तिमाल करने से कई सारी चीज़ें समल सकते हैं, और काम से लाब बनाया रखा जा सकता हैं, मुश्किल यह है कि आपका मन उचाट होता चला जा रहा है, और उसी चीज़ को फिल हाल संभाले रखने के ज़रोगा, क्या न करें समय में, सहत को नजर अंदाज बिलकुल न करें, इसलिए काम में भी इतना जादा वेस्तना हो जाएं कि उसका बुरा असर आपकी सहत पर पढ़ता चला जाएं, अपनी गल्तियों को पूरी तरह से न समझना और कुद को सही साबित करते चले जाना भी ठीक नहीं होता है, त दनुराशिवालों का मन परिशान रहेगा, तो आप गल्ति करते चले जाएंगे, और आपको नई संभावनाएं भी समझ नहीं हाएंगी, जबकि जरूरत यह है कि अपने मन को साफ कर लिया जाए, और हर ऐसे विकल्प के बारे में ध्यान पूरक सोचा जाए, जो आपके सा तब ही इस समय की मुश्किलों को संभाल पाएंगे, क्या न करें इस समय में, कामकाच के शेतर में आपका प्रदर्शन भी अच्छा है और हालाद भी मदद कर रहे हैं, पर अपने अंदर किसी भी तरह के अविश्वास की भावना लाने से नुकसान ही होता है, इसलिए अप कि इस समय कुछ ऐसा दर्शार आया कि आपकी मुश्किलें आपकी अपनी गल्तियों की वज़े से बढ़ी रहे हैं, जिस वर आपको ध्यान तो देना ही पड़ेगा, एक एक बात को ध्यान पूरक समझेंगे, तभी आप उसका समाधान भी निकाल पाएंगे, क्या करना चाह अपनी कोशिशों को बढ़ाना है तो अपने अंदर जुनूर की भावना लानी होगी, कामकाज की स्थिति इस समय मद्यम हो सकती है, और फिर भी हालात मदद कर रहे हैं, इसलिए अपनी एकागरता को बढ़ाते चले जाने से लाब जरूर होगा, क्या ना करें समय में, आप के लिए अब हम हाजिर हैं जो तुश्गुरू को लेकर और साथ में आपका राजशिपल है और आपके लिए कुछ अचू टिप्स हैं आज के लिए उसमें दबाव बने रहना सुभाव इकसी बात, मन में थोड़ी सी शांती बनाए रखने से बढ़ती हुई पैसों की जूरूरतों को संभालना भी आसान हो सकता है, क्या ना करें समय में, अगर आप चाहते हैं कि तकदीर आपका साथ दे, तो अपनी कोशिशों को किसी भी इसे कम नो होने दे, इस बात को याद रखें कि अपनी मिहनत के बल्बूते पर ही इंसान बहुत कुछ कर पाता है, और बहुत कुछ उपलब्धियों के रूप में हासल कर पाता है, ऐसे में घर परिवार के रिष्टों को कमजोर करते चले जाते हैं, मीन राशी वालों के मन में काम को लेकर बहुत सारा असन तोश है, जबकि कोई ऐसी बड़ी कमी नहीं है, जिसकी वज़े से आप परिशान हो रहे हैं, या आपके मन में बनाई हुई निकार आत्मत है, जो आपको चिंताओं में डाले हैं, क्या करना चाहिए समय में, अपनी अच्छाई को भली बा पढ़ रहे हैं, दूसरी और अगर आपके फैसले गलत हो जाएंगे, तो पैसे का लेंदेर कटिन होता चला जाएगा, और इस समय ऐसी को इस्तितीना उबरने दे, जो आपको किसी जोखे में डालती चाहिए, हमें आगे बढ़ना है जो तुछ गुरू से और जानना है कि ज हैरे बना रखने की जुरूर पड़ती है, और मंदिर में थोड़ा सा समय नितीत कर लेने से ऐसा करना आसान ही हो जाता है, तो फिलाली जाता दीजे, और अगर आपको जिंदगे में लगता है कि आप वो नहीं बन पाए जो आप बनना चाहते थे, तो यहां पर कमी सिर्फ अपने अंदर है, अपनी सोच में है, अपनी मेहनत में है, उस कमी को आपको दूर करना है आपके तारे के साथ, अपने हर दिन को बेहतर ढंग से ब्लान करते हुए, अगर कोई मुश्किल है तो आईडी है, आपके तारे आज तक डॉट कॉम, अपना सवाल बेज़े, जोति अपने तारे